मुझे एक्साइटल यूज करते करते तीन साल, एयरटेल को ऑलमोस्ट छह महीने हो चुके हैं और मैं आपको एक क्लियरली Review दे सकता हूं दोनों सर्विसेज का लॉन्ग टर्म Review. जैसा कि मैंने ऑलरेडी बताया, एक्साइटल का मेरे पास 300 एमबीपीएस का प्लान है और एयरटेल का 200 एमबीपीएस का प्लान है। एक और इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता देता हूँ, सर्विसेज बहुत ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले करती हैं। मैं एक्साइटल को प्राइमरी यूज करता हूँ अपनी ब्रॉडबैंड नीड्स के लिए। मेरा दोस्त पूरी तरह एक्साइटल को बंद करा के एयरटेल पे स्विच कर लिया है। कौन से ऐसे फैक्टर है जो कि आपको कंसीडर करने चाहिए कोई भी ब्रॉडबैंड ऑपरेटर को चूज करने के लिए? अगर आप नहीं जानते, मैं किसी बड़ी सिटी से नहीं हूं, मैं एक छोटी सिटी है इटावा, उससे हूं, मेरा ऑफिस भी यहीं पे है। कोई भी ब्रॉडबैंड सर्विस को चूज करने के लिए आप थ्री फैक्टर को जरूर कंसीडर करना। पहला ऑब्वियसली प्राइस है। मैं स्टैंडर्ड प्राइस कंपेयर कर रहा हूं, जैसे इनके दो पॉपुलर प्लान आते हैं, स्क्रीनशॉट मैं ऐड कर दे रहा हूं। टू हंड्रेड एमबीपीएस वाला प्लान आपको एक्साइटल में छह हजार रुपए का और एयरटेल में वही बारह हजार रुपए का मिलेगा। और ये ईयरली प्लान बताया तो डिस्काउंट वगैरह सारा इसमें लग चुका है। अगर मंथली प्लान लोगे तो और ज्यादा एक्सपेंसिव पड़ेगा। और थ्री एमबीपीएस वाला प्लान आपको एक्साइटल में सिक्सटी सेवन हंड्रेड और एयरटेल में अठारह हजार रुपए का पड़ेगा। तो डिफरेंस तो डबल से ज्यादा का है, ये चीज आप समझ रहे हो। तो मेरी तरफ से आपके लिए टिप ये रहेगी, कोई भी ब्रॉडबैंड प्रोवाइडर लो बट उनके सिक्स मंथ या ईयरली प्लान ही लेना, क्योंकि उसमें ऑलमोस्ट साढ़े सात से पंद्रह परसेंट का आपको डिस्काउंट मिल जाता है, जो कि आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। अगर आप बैंक में फिक्स डिपॉजिट भी करोगे ना वो अमाउंट, तो आपको सात परसेंट मिलेगा, वैसे डिस्काउंट आपको पंद्रह परसेंट मिल जाता है। इस चीज को ध्यान रखना। प्राइस में जो दूसरा कॉम्पोनेंट है स्पीड, वो मैं लास्ट में डिस्कस करूंगा। जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज होती है वो है आफ्टर सेल सर्विस। आपने फोन करा, आपने राउटर लगवा लिया, राउटर लगवाने में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि आपने पैसे देने हैं। फिर जब आपने पैसे दे दिए, फिर आता है सर्विस का टाइम। यहीं पे ये चीज समझना है, इसमें एक्साइटल के पास एक टिकटिंग सिस्टम है। एप्लीकेशन खोली और वहां पे जाके आपने टिकट जनरेट कर दी। अभी फोर आवर का टाइम है जिसमें वो टिकट रिजॉल्व हो जाएगी मोस्ट ऑफ the time. दो से तीन घंटा लगता है मेरे एक्सपीरियंस से, बट वो रिजॉल्व हो जाएगी। अगर चार घंटे से ज्यादा मिलता है तो आपको एक एडिशनल डे मिलेगा। ये कॉम्पनसेशन मैनेज करने का एक सिस्टम है जो कि बाकी कोई प्रोवाइडर फॉलो नहीं करता। एयरटेल में अगर सेम कंप्लेन आती है, मे बी आपकी कंप्लेन दो तीन दिन भी पेंडिंग रहती है तो आपका इंटरनेट बंद रहेगा, बट आपको वो चार्जेस या डे रिफंड नहीं मिलेंगे। जियो में भी सेम है, तो इस चीज को ध्यान रखना। मुझे लगता है यहाँ पे एक्साइटल को थोड़ी सी एज मिलती है क्योंकि वो कस्टमर के बारे में ज्यादा केयर कर रहे हैं। बट यहीं पे दूसरा व्यू पॉइंट ये है कि जब एक्साइटल के चैट कॉल सपोर्ट में आप कॉल करोगे तो सिमिलर लाइंस मिलेगी और एयरटेल में इतने ज्यादा इश्यूज आपको देखने को मिलते नहीं है। सो ऑन द पेपर चीजें तो एक्साइटल के फेवर में जाती है, बट जब ग्राउंड रियलिटी देखते हो तो मिक्स काइंड की सिचुएशन है। और ये बहुत ज्यादा डिपेंड करता है लोकल प्रोवाइडर पे, क्योंकि ऑलमोस्ट जो ये तारे बिछाते हैं वो तो सेम है, एक्साइटल की भी सेम है, एयरटेल की भी सेम है, जियो की भी सेम है। वहां पे आता है जो लोकल प्रोवाइडर है उनसे इनके टाई अप होते हैं, वो कितना फ्रेंडली है। तो जब भी आपने ब्रॉडबैंड प्रोवाइडर लेना है तो आपको अपने आसपास चेक करना है कि कौन से ब्रॉडबैंड लगे हुए हैं, उसमें कितनी कंप्लेन आती है। जैसे मेरे एरिया में एक्साइटल और एयरटेल बहुत ज्यादा पॉपुलर है। जब मैंने दो साल एक्साइटल को यूज करा, उसमें प्रॉब्लम आती थी, तो मैंने अपने एरिया में पता करा एयरटेल के बारे में। एक दो लोगों के यहाँ पे लगा था तो मैंने उनसे रिव्यूज चेक करे, उन्होंने बताया कि इसमें प्रॉब्लम थोड़ी कम आती है, तो मैंने एयरटेल भी यूज कर लिया। मैं जियो भी लगवा सकता था, बट जियो का कोई भी बंदा यूज ही नहीं कर रहा था आसपास, तो मैंने उसका नहीं लगवाया क्योंकि अनदर टाइम मैं रिस्क नहीं लेना चाहता था। तो अगर आप लगवा रहे हैं अपने घर के लिए तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आसपास लोगों से आप पूछें कि कौन सा आपके एरिया में अच्छा चल रहा है, किसमें शिकायत कम है, किसमें टाइम पे चीजें रिजॉल्व हो जा रही हैं, क्योंकि अल्टीमेटली ये सारी चीजें रिजॉल्व करनी है लोकल प्रोवाइडर को ही। लोकल प्रोवाइडर अगर आपका सपोर्टिव है तो ये एक घंटे में चीजें सॉल्व हो जाएंगी, अदरवाइज बहुत लंबा टाइम लगेगा। तो कंपनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पे कम है, लोकल प्रोवाइडर की रिस्पॉन्सिबिलिटी ज्यादा है, चीज को ध्यान रखना। अब नेक्स्ट चीज है speed, mega bits per second, mega bytes per second, ये तो डिफरेंस आप जानते होंगे। कंपनी 200 एमबीपीएस बताती है, बट वो एक्चुअल एमबीपीएस आपको डिवाइड बाय 8 मिलेगा। जैसे 200 उन्होंने बताया तो आपको डाउनलोड स्पीड मैक्सिमम 24-25 एमबीपीएस ही मिलेगी, क्योंकि 200 डिवाइड बाय 8 25 आता है। ये स्टैंडर्ड चीज है, बट बहुत सारे लोगों को नहीं पता होती, तो इसलिए मैंने आपको बता दी, जो कि ऑलमोस्ट आपको सेम दिखेगी। एक्साइटल एयरटेल दोनों का आप स्पीड टेस्ट करोगे ना तो आपको सेम देखने को मिलेगा। सो वो पांच परसेंट का डिफरेंस मिल सकता है। एयरटेल में वो चीज पांच परसेंट ज्यादा हो सकती है, एक्साइटल में वो चीज पांच परसेंट कम हो सकती है, बट कोई मेजर डिफरेंस नहीं देखने को मिलता। जो एक बड़ा डिफरेंस आपको देखने को मिल सकता है वो है लेटेंसी। लेटेंसी में एयरटेल का आपको ज्यादा बेहतर आउटपुट मिलेगा एक्साइटल के कंपैरिजन में, बट वो डिफरेंस इतना बड़ा नहीं होता कि डे टू डे यूजेस में उसको आप नोटिस नहीं कर पाओगे। तो स्पीड भी ऑलमोस्ट सिमिलर आपको देखने को मिलती है, कंक्लूजन है। अब समस्या आती है आपको प्रोवाइडर चूज कौन सा चाहिए, क्योंकि दोनों ही तो मैंने आपको बेस्ट बता दिया। सबसे पहले आप, आपको अपने एरिया में जाना चाहिए, प्रोवाइडर का पता करना चाहिए कि वहां पे एयरटेल अच्छी फैसिलिटी दे रहा है या फिर एक्साइटल फैसिलिटी अच्छी दे रहा है या जियो फैसिलिटी दे रहा है। तो जियो एयरटेल का प्लान ऑलमोस्ट सिमिलर है। एक और दिमाग में आपके डाउट आएगा कि ये तो लैंडलाइन फोन कनेक्टिविटी भी देते हैं। अगर आप किसी बड़ी सिटी में हो तब तो आपको ये कनेक्टिविटी देखने को मिलती है। अगर आप मेरी तरह छोटी सिटी से हो तो लैंडलाइन जो नंबर आपको मिलता है उससे कॉलिंग तो आप भूल जाओ, केवल आपको इंटरनेट मिलता है या ओटीटी सर्विस मिलती है, so you can use them. तो कौन सा आपको प्रोवाइडर चूज करना चाहिए, ये तो पूरी तरह रॉन्ग क्वेश्चन है। आप मार्केट में जाओ, देखो आपके एरिया में कौन सा सर्विस प्रोवाइडर अच्छा दे रहा है। अगर एक्साइटल आपके यहाँ पे ठीक ठीक चल रहा है, मतलब पांच से दस परसेंट का डिफरेंस है, then obviously आपको एक्साइटल कंसीडर करना चाहिए, क्योंकि उनके प्लान हाफ से भी कम के हैं और बाकी फैसिलिटी सारी आपको सेम मिलती है। फिर आपका सेकंड डाउट आएगा कि मैं क्यों दो यूज करता हूँ। देखो यार, मेरा ऑफिस एटीन आवर के करीब ऑपरेशनल रहता है, तो मुझे कभी-कभी कंप्लेन रहती है कि महीने में दो से तीन बार एक्साइटल में प्रॉब्लम आती है दो से तीन घंटे में, तो दिमाग पे बहुत ज्यादा प्रेशर हो जाता है कि अब कैसे काम करें, समझ रहे हो। तो वो पीस ऑफ माइंड के लिए मैंने सेकेंडरी एक एयरटेल का लगवा रखा है। प्राइमरीली हम लोग एक्साइटल यूज करते हैं थ्री हंड्रेड एमबीपीएस का प्लान, जिससे हमारे सात से आठ पीसी आराम से चल जाते हैं। बट सेकेंडरी अगर वो नहीं चल रहा है तो उसके लिए हम एयरटेल यूज करते हैं ताकि हमारा काम नहीं रुकना चाहिए। ये हमारा व्यू पॉइंट है। मीनवाइल हम भी आपको यही सजेस्ट करेंगे, वैल्यू में एक्साइटल जो सर्विसेज प्रोवाइड करता है, मुझे नहीं लगता कोई और प्रोवाइडर आपको प्रोवाइड कर सकता है। बट आपके एरिया में अगर एक्साइटल नहीं चल रहा है then आपको एयरटेल या जियो दोनों में से कोई भी एक कंसीडर कर लो, ऑलमोस्ट सिमिलर परफॉर्मेंस स्पीड ही देखने को मिलेगी। Services and after sales service भी सेम है, डेफिनेटली आप कंसीडर करना। अगर आप हाई एंड अफोर्ड कर सकते हो then आपको ऑब्वियसली एयरटेल कंसीडर करना चाहिए, क्योंकि जितने वो पैसे ले रहे हैं उस हिसाब से आपको पीस ऑफ माइंड दे देते हैं इंटरनेट वगैरह। पैसे ऑल्दो ज्यादा है बट आपको जो पीस ऑफ माइंड मिलती है कि आपका इंटरनेट चलेगा मोस्ट ऑफ the time, उनके में दिक्कत नहीं आती है, वो आपको देखने को मिलेगा एयरटेल में। एक्साइटल में वो सारी चीजें सस्ते में आपको दे देते हैं, तो सस्ते में आपका काम आराम से निकल जाता है। अभी भी कोई चीज छूट गई हो या भूल गया हो, प्लीज कॉमेंट, दो घंटे में रिप्लाई मिल जाएगा।